हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे Exercise 17.1 के लिए क्वेश्चन नंबर सेकंड। क्या कह रहा है, find the abscissa of a point. देखो एब्सिका क्या होता है आपको पता है, एक्स के जो ऑर्डिनेट होते हैं ना, एक्स के जो कोऑर्डिनेट होते हैं उसे कहते हैं अपन। उस ऑर्डिनेट is for, ordinate कौन होता है, वाई वाला पॉइंट है ना, which are at a distance of 5 unit from 5 0। ये 5 यूनिट की डिस्टेंस मतलब कि एक पॉइंट है जिसको अपन ए मान रहे हैं, जिसका एब्सिका आपको फाइंड करना है, जो कि मैं एक्स कंसीडर कर लेता हूँ, और जिसका ऑर्डिनेट आपको 4 दिया है जो कि 4 हो गया। ये इनका जो डिस्टेंस है वो 5 यूनिट है, किससे, एक और पॉइंट बी है जो कि 5 0 है, इससे। समझ में आया? आ जाओ, यानी ए बी का डिस्टेंस हो गया 5 यूनिट। अब ए बी कैसे निकालेंगे, वही लास्ट वन की तरह, 5 माइनस एक्स का होल स्क्वायर 0 माइनस 4 का whole square equals to 5, root हटेगा स्क्वायर लगेगा, इधर इसको 5 माइनस एक्स का होल स्क्वायर प्लस 4 4 जा 16 और ये 25 उधर भेज दो 9। अब क्या होगा, स्क्वायर हटेगा रूट लगेगा, 5 minus x equals to plus minus 3 हो गया, 5 minus x equals to positive 3, 5 minus x equals to negative 3, x को उधर इसको उधर, तो एक्स का वैल्यू कितना हो गया देखो 2, एक्स को उधर 3 को उधर, एक्स का वैल्यू कितना हो गया आपके पास 8। आपके पास क्या निकालना था आपको, फाइंड द एब्सिका, तो आपके पास एब्सिका जो आ गया है एक्स इक्वल्स टू 2 और 8, दो वैल्यू निकल कर आई है। क्लियर है? सेकंड केस देखो, how many points are there on the x axis whose distance from the point, how many points on the x axis, x axis आपको पता ही है, इस पर कोई मान लो पॉइंट है कोई, है ना, whose distance from a point, एक और पॉइंट है 2 और 3 का, एक और पॉइंट है 2 और 3 का, उनसे जो इसका डिस्टेंस है वो लेस देन 3 यूनिट है। क्या कह रहा हूं मैं, इनका जो डिस्टेंस है ये मान लेता हूं मैं एक्स कॉमा वाई, आपके पास कोई वैल्यू दे रखी है ना, अगर मैं कहूं एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर वाई माइनस थ्री का whole square, it is less than वाली कंडीशन पर है। ओह सॉरी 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 सॉरी, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, एक छोटी सी मिस हो गई, एक पॉइंट तो अपने आप ही जीरो हो गया ना। How many points on the x, x axis पर अगर कोई पॉइंट है तो केवल उसमें एक्स की वैल्यू वाई की वैल्यू तो जीरो है। आया समझ में? Whose distance from the point 2 3 is less than, is less than 3 unit. कैसे निकलेगा, एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर और जीरो माइनस थ्री का होल स्क्वायर, यानी कि देखो एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर प्लस नाइन, ये लेस देन है 3 से। अब मुझे बताओ ये पॉसिबल है क्या कंडीशन किसी भी तरीके से, ये किसी भी तरीके से कंडीशन पॉसिबल है क्या? इनका जो डिस्टेंस है, डिस्टेंस ये रूट लगा दीजिए, ये जो डिस्टेंस अगर मैं रूट हटा दूंगा तो सामने वाले पे स्क्वायर लग जाएगा, तो ये ऐसे हो जाएगी इक्वेशन। अब मुझे बताओ ये पॉसिबल है क्या? नहीं। क्यों? Here x minus three है ना। अपन को पता है कि एक्स स्क्वायर जो होता है वो ऑलवेज ग्रेटर देन और इक्वल्स टू जीरो होता है, ऑलवेज। तो बताओ वो लेस देन हो सकता है कि किसी भी सूरत में नहीं हो सकता। नाइन से नाइन कट के अपन क्या इसको उधर भेज देंगे तो जीरो हो जाएगा ये। तो मुझे बताओ जीरो से लेस देन हो सकता है क्या? एक्स माइनस थ्री का स्क्वायर लेस देन जीरो हो सकता है क्या? नॉट पॉसिबल, नॉट पॉसिबल। बता समझ में आया पॉसिबल क्यों नहीं है? क्योंकि एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर यहाँ पर लेस देन जीरो निकल रहा है और ये लेस देन जीरो होता है नहीं, क्योंकि ऑलवेज ग्रेटर देन होता है। तो इसका मतलब इसका आंसर हो जाएगा नो, नॉट सच पॉइंट्स। ऐसे कोई भी पॉइंट्स नहीं है यहाँ पर, है ना। पॉइंट्स पूछा था ना, कोई पॉइंट नहीं निकलेगा, नो पॉइंट्स। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर सेकंड कंप्लीट।